शादी ब्याह पार्टी हो या फिर करवा चौथ दिवाली जैसे त्यौहार, चाहते हो कि आपका चेहरा हीरे की तरह चमके तो एक बार ज़रूर बनाइएगा इस जेल को। रात को सोने से पहले आपको इसे लगाना है, कैसे बनाना है, लगाना है, सब आपको वीडियो में देखने को मिल जाएगा।
हेलो एवरीवन, वेलकम बैक. कैसे हैं आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, तीज त्योहारों का महीना है, साथ ही साथ शादियों का सीज़न भी अब स्टार्ट हो चुका है और सभी चाहते हैं कि वो इन फंक्शंस में सबसे स्पेशल दिखें, आपकी स्किन मतलब बहुत ज़्यादा ग्लोई दिखे, निखरी निखरी सी दिखे, दाग धब्बे हैं तो वो भी सारे गायब हो जाएं। तो बहुत ही सिंपल सा आज मैं आपको सॉल्यूशन यहाँ पे बताने वाली हूँ। बहुत ताम झाम में नहीं पड़ना है, कोई पैक में नहीं बताऊँगी, कोई फेशियल नहीं आपको करना है। सिंपली एक जेल मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो कि ऑयली स्किन वालों के लिए भी मैं शेयर करूँगी और ड्राई स्किन वालों के लिए भी शेयर करूँगी। तो अपनी स्किन टाइप के हिसाब से आप उसे यूज़ में ला सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए देखते हैं कि किस तरह से आपको इस जेल को प्रिपेयर करना।
जेल को बनाने के लिए जो भी चीज़ें, सामग्री हमें चाहिए वो मैंने यहाँ पे रख दी है। सबसे पहले हमें चाहिए बाउल और एक स्पैचुला मैंने चीज़ों को मिक्स करने के लिए ले लिया है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर मैंने लिया है एक लेमन, साथ ही विटामिन ई का कैप्सूल और ये है हनी। इसके अलावा एलोवेरा जेल और गुलाब जल, कोई से भी ब्रांड का एलोवेरा जेल आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। गुलाब जल और हनी जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो वो आपने लेना है। बाकी अगर एलोवेरा जेल आपके पास फ्रेश है तो आप उसे भी ले सकते हैं, लेकिन फ्रेश एलोवेरा जेल से अगर आप जेल को तैयार करेंगे तो उसे आप स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। उसे लगभग दो से तीन दिन तक ही आप स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में, उसके अलावा ज़्यादा दिनों तक आप स्टोर करके ना रखें। और आपको हफ्ते भर के लिए बना करके रखना है तो आप इस तरह से मार्केट में मिलने वाला एलोवेरा जेल ही लीजिएगा। कोई से भी ब्रांड का जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिया है सिर्फ दो दिन के लिए ये काम में आएगा, बहुत ज़्यादा दिन दिनों के लिए मैं नहीं बना रही हूँ। तो लगभग आधी जैसी चम्मच ही मैंने ली है, बहुत ज़्यादा एलोवेरा जेल आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी आप हफ्ते भर के लिए बना रहे हो तो थोड़ा सा इंग्रेडिएंट्स को आप ज़्यादा भी ले सकते हो। हफ्ते भर के लिए बना रहे हो तो फ्रिज में आप स्टोर करके रखिएगा, बाहर आपको खुद से बनाई हुई चीज़ों को नहीं रखना चाहिए। और ज़्यादा दिनों तक भी मत बनाइएगा, हफ्ते भर के लिए ही बनाइएगा। तो देखिए दूसरी चीज़ मैंने ली है ये विटामिन ई का कैप्सूल। ये जो विटामिन ई मैं यहाँ पे इस्तेमाल करती हूँ ये स्पेशली हेयर और स्किन के लिए ही होता है, मतलब आप इसे बालों में अपनी स्किन में यूज़ में ला सकते हैं। ब्यूटी विटामिन के नाम से ही विटामिन ई जानी जाती है। 400 हंड्रेड एम जी का ये कैप्सूल है जो कि आपको नियर बाई मेडिकल स्टोर पे बहुत ही ईजिली मिल जाएगा या फिर आप ऑनलाइन भी परचेज़ करके रख सकते हैं। तो दोनों चीज़ों को कर लिया मैंने अच्छी तरह से मिक्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी आपकी विटामिन ई के इस जेल की नहीं है, तो अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया।
अभी के अभी। इसके बाद अब हम लेंगे लेमन। बहुत बड़ा लेमन या फिर बहुत ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ही आपको रस यहाँ पे चाहिए। तो देखिए लेमन को मैंने काट लिया है और अब इसका जो रस है वो हम निकाल लेंगे। आप चाहें तो छान करके भी इस्तेमाल में ला सकते हैं, अगर आपको बिल्कुल ट्रांसपेरेंट आपका जेल चाहिए तो। मतलब आप चाहते हो कि कोई भी उसमें ये जैसे अभी आप देख रहे हो दाने जैसे आपको दिख रहे हैं, तो ये सब चीज़ें ना हो तो आप इसको छान भी सकते हैं। मैंने नहीं छाना है क्योंकि हम इसे मसाज ही करने वाले हैं, तो ईज़िली ये चीज़ें निकल जाएंगी खुद ब खुद ही आपकी फिंगर की हेल्प से, जैसे ही आप मसाज करने लगोगे तो। विटामिन सी से भरपूर लेमन आपकी बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स के लिए बहुत बेहतरीन होता है। लेकिन अगर किसी को कोई भी इंग्रेडिएंट जिससे एलर्जी होती हो, सूट ना करते हो, तो उस इंग्रेडिएंट को आप यूज़ ना करें। और नेचुरल इंग्रेडिएंट से कई बारी बहुत सारे लोगों को एलर्जी हो जाती है, तो पहले आप पैच टेस्ट ज़रूर कीजिए, उसके बाद ही अगर आपको ये सब चीज़ें सूट करती हैं तो ही यूज़ कीजिएगा। अभी मैं यहाँ पे ले रही हूँ शहद। हनी हमारी स्किन को ग्लोई बनाने के लिए सबसे ज़्यादा बेहतरीन होता है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर ये हमारी स्किन को निखारने का काम करता है, दाग धब्बों को लाइटन करने का काम करता है, साथ ही साथ हमारे चेहरे पे एक ग्लो लेके आता है, चमक लेके आता है। अगर आपको झुर्रियों की समस्या है तो उसके लिए भी दी बेस्ट होता है। लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली होती है तो आपको हनी अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये आपके स्किन पे मतलब एक चिपचिपापन जैसा भी इससे आपके फेस पे आएगा। मतलब ये ड्राई स्किन वालों के लिए अच्छा होता है, लेकिन अगर ऑयली स्किन है उनके लिए उतना ज़्यादा बेटर रिजल्ट नहीं होते, कई बारी पिंपल्स वगैरह होने का खतरा रहता है। तो ये जो पैक है ये ड्राई स्किन वालों के लिए था। जेल हमारा बन के रेडी हो चुका है, इसे हमने कर लिया है साइड। अभी बात करते हैं ऑयली स्किन वालों के लिए। सेम वही इंग्रेडिएंट्स हम यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं, बस एक आध इंग्रेडिएंट हमारा डिफरेंट रहेगा। तो देखिए सबसे पहले उसी तरह से एलोवेरा जेल अगर आप बना रहे हो, अलग बना रहे हो, बाकी अगर आप सेम बना रहे हैं, अगर आपकी स्किन थोड़ा मिक्स जैसी है, ड्राई भी है और साथ ही ऑयली भी है, तो आप उसी चीज़ को यूज़ में ला सकते हैं। उसमें एक चीज़ एक्स्ट्रा आपको डालनी होगी जो अभी आपको आगे देखने को मिलेगी। तो देखिए अभी अगेन वैसे ही एलोवेरा जेल में मैंने Vitamin E का कैप्सूल ऐड कर लिया है, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और इसके बाद हम फिर लेमन इसमें ऐड करेंगे। चाहे से आपकी स्किन ड्राई है चाहे से ऑयली है, लेमन सारी स्किन टाइप के लिए एक मतलब दाग धब्बों को दूर करने का काम करता है। विटामिन सी इसमें भरपूर मात्रा में होती है और स्किन के लिए विटामिन सी जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी होती है, लेकिन किसी को सूट ना करे तो वो स्किप कर सकता है। तो देखिए सारी चीज़ों को फिर से अगेन मैंने एक बार मिक्स कर लिया। अब देखिए जिनकी स्किन ऑयली है, उनके लिए पैक बन रहा है तो हम इसमें ऐड करेंगे गुलाब जल गुलाब जल। शहद को मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया है, शहद की जगह हमने इसमें गुलाब जल ऐड किया है। लगभग एक या दो चम्मच आप, अगर आपकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो दो चम्मच आप ऐड कीजिएगा। अच्छी तरह से मिक्स कीजिए।
जैसा कि अभी आपने देखा, जेल को बनाना बहुत सिंपल है। ड्राई स्किन वालों के लिए भी मैंने अलग से बता दिया, ऑयली स्किन वालों के लिए भी मैंने बता दिया, क्योंकि कमेंट बॉक्स में फिर आप पूछते हो कि हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो अब हम क्या करें। तो दोनों का सोल्यूशन यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है। और अगर आप बेहतरीन रिजल्ट चाहते हो तो एक हफ्ता रेगुलर इस काम को कीजिए। और अगर आपके पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है तो भी दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। जब भी आपको पार्टी फंक्शन के लिए तैयार होना है, चाहे से करवा चौथ के लिए, दिवाली के लिए, नवरात्रि के लिए या फिर कोई शादी ब्याह पार्टी है उसके लिए तैयार होना है, तो रात को सोने से पहले ये काम ज़रूर कीजिएगा। तो करना क्या है, देखिए यहाँ पे ये रहा हमारा जेल। और इसके बाद पहले आपको रात को सोने से पहले अपने फेस को कर लेना है अच्छी तरह से क्लीन। चाहे से आपने मेकअप किया है या फिर मेकअप नहीं किया है, तब भी फेस को क्लीन करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो उसके लिए आप गुलाब जल का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कोई भी टोनर जो आप इस्तेमाल में लाते हैं, टोनर। और अब मैं अच्छी तरह से पहले अपने फेस को कर लूँगी अच्छे से क्लीन, ताकि कोई भी डर्ट्स आपके फेस पे ना हो, कोई भी मेकअप आपके फेस पे ना हो। और रात को सोने से पहले ही आपको ये काम करना है, क्योंकि रात भर जब ये चीज़ें हमारे फेस पे काम करेगी तो आपको बहुत ही अच्छा इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है फेस को। और अब ये रहा हमारा जेल। तो अब हम इसे अप्लाई करेंगे अपने क्लीन फेस पे। कुछ इस तरह से आप अप्लाई कर लीजिए और थोड़ी सी देर के लिए आपको करना है मसाज। मसाज में कोई भी कंजूसियत करने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा अगर टाइम आप मसाज को डिवोट करते हो तो आपके फेस पे एक टाइटनिंग आती है। कितनी भी लूज स्किन क्यों ना हो, अगर आप रेगुलरली अपने चेहरे पर मसाज करते हो तो आपकी जो लूज स्किन है वो भी टाइट होने लगती है। झुर्रियाँ, रिंकल्स की जिनको समस्या हो जाती है उनके लिए दी बेस्ट रहता है कि वो आप रेगुलरली रात को सोने से पहले लगभग पाँच दस मिनट के लिए इस तरह से मसाज कीजिए। अगर आपको कोई भी स्टेप्स नहीं आता है तो कोई बात नहीं है, आपको बस खाली इस तरह से सर्कुलर मोशन में अपने चेहरे पे मसाज करना होता है। और बस अच्छी तरह से मसाज कर लीजिए। फिर ये जो आपका जेल है इसे सूखने के लिए इसी तरह से छोड़ दीजिए। बेहतरीन रिजल्ट के लिए आपको रात को अपना फेस नहीं वॉश करना है, आप ऐसे ही सो जाइए। मॉर्निंग में आप अपना चेहरा ठंडे पानी से धो लीजिए। विटामिन सी, Vitamin E सारी चीज़ें हमने इसमें यूज़ की हैं। तो I hope मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.